आपका पहला सवाल है कि किस ग्रह को नीला ग्रह कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ए मंगल को, बी पृथ्वी को, सी बुध को, डी बृहस्पति को। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी पृथ्वी को। आपका अगला सवाल है कि किस देश से अलग होकर बांग्लादेश का निर्माण हुआ था? आपके ऑप्शन है A Pakistan, B Bharat, C Nepal, D चीन। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए पाकिस्तान। आपका अगला सवाल है कि भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? आपके ऑप्शन है A Goa, B Sikkim, C Rajasthan, D Uttar Pradesh. Video को अंत तक जरूर देखें। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी उत्तर प्रदेश। आपका अगला सवाल है कि पानी का जहाज सबसे पहले किस देश में बनाया गया था? आपके ऑप्शन है A Japan, B Bharat, C Britain, D रूस। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी ब्रिटेन। आपका अगला सवाल है कि कौन सा जानवर सबसे ज्यादा भोजन करता है? आपके ऑप्शन है ए हाथी, बी शेर, सी मगरमच्छ, डी ब्लू व्हेल। इसका सही जवाब होगा option number D blue whale. आपका अगला सवाल है कि किस फल को खाने से दिमाग तेज होता है? आपके ऑप्शन है ए केला, बी संतरा, सी अनार, डी अखरोट। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी संतरा। आपका अगला सवाल है कि इसरो का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन है ए गुजरात में, बी धनबाद में, सी बेंगलोर में, डी कोलकाता में। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी बेंगलोर में। आपका अगला सवाल है कि कोरोना वायरस का पहला केस किस देश में मिला था? आपके ऑप्शन है ए चीन में, बी भारत में, सी जापान में, डी अमेरिका में।
इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए चीन में। आपका अगला सवाल है कि रामायण के लेखक कौन है? आपके ऑप्शन है A Valmiki, B Tulsi, C Ved Vyas, D Vishwamitra.
यदि आप चाहते हैं कि मैं इसी तरह से जीके के शानदार प्रश्न लाता रहूं तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब अवश्य करें।
इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए वाल्मीकि। आपका अगला सवाल है कि फलों की रानी किसे कहा जाता है? आपके ऑप्शन है ए लीची, बी आम, सी अंगूर, डी अनार। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए लीची। आपका अगला सवाल है कि भारत में सबसे पहले अंग्रेजों ने किसको फांसी दी थी? आपके ऑप्शन है ए भगत सिंह को, बी सरदार पटेल को, सी खुदीराम बोस को, डी चंद्रशेखर आजाद को। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी खुदीराम बोस को। आपका अगला सवाल है कि हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? आपके ऑप्शन है ए मंगल ग्रह, बी बृहस्पति ग्रह, सी बुध शुक्र, डी शुक्र ग्रह। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी बृहस्पति ग्रह। आपका अगला सवाल है कि कौन सा जानवर पैदा होने के दो महीने बाद तक सोता है? आपके ऑप्शन है ए कुत्ता, बी भालू, सी बाघ, डी हाथी। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी भालू। आपका अगला सवाल है कि पक्षियों को राजा किसे माना जाता है? आपके ऑप्शन है ए तोता, बी बाज, सी मोट, डी गिद्ध। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी बाज। आपका अगला सवाल है कि किस जानवर का दूध सबसे महंगा होता है? आपके ऑप्शन है ए गाय, बी भैंस, सी शेरनी, डी गधी। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी गधी। आपका अगला सवाल है कि किस पेड़ के नीचे भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? आपके ऑप्शन है ए नीम, बी पीपल, सी जामुन, डी आम।
इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी पीपल। आपका अगला सवाल है कि भारत में स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शन है ए 15 अगस्त, बी 26 जनवरी, सी 2 अक्टूबर, डी 5 नवंबर। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए 15 अगस्त। आपका अगला सवाल है कि भारत का सबसे ऊंचा दरवाजा कौन सा है? आपके ऑप्शन है A Charminar, B Taj Mahal, C Lal Qila, D Buland Darwaza.
यदि आप चाहते हैं कि मैं इसी तरह से जीके के शानदार प्रश्न लाता रहूं तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब अवश्य करें।
इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी बुलंद दरवाजा। आपका अगला सवाल है कि लिपस्टिक में किस जानवर का खून मिलाया जाता है? आपके ऑप्शन है ए सुअर का, बी गाय का, सी बिल्ली का, डी खच्चर का। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए सुअर का। आपका अगला सवाल है कि भारत का राष्ट्रीय रंग कौन सा है? आपके ऑप्शन है ए लाल, बी हरा, सी पीला, डी केसरिया। इसका जवाब कमेंट में बताएं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।